सो गाइस, इससे पहले कि हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करें, मैं चाहता हूँ कि आप लोग प्रॉब्लम को देख लो। ये जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। आप लोगों को एक Python प्रोग्राम बनाना है। ये मैंने इसलिए दे दिया है यहाँ पर प्रॉब्लम स्टेटमेंट, इनकेस आप लोग ट्राई करना चाहते हो अगर तो आप लोग ट्राई कर पाओ। तो आपको एक Python प्रोग्राम बनाना है जो कि एक एग्जिस्टिंग पासवर्ड को सिक्योर करेगा, उसका सिक्योर वर्जन ये होगा। और भी बहुत सारे तरीके हैं एक पासवर्ड को सिक्योर करने का, बट हमने एक बहुत ही सिंपलेस्ट तरीका चुना है कि आपका एग्जिस्टिंग पासवर्ड और सिक्योर हो जाएगा अगर आप लोग उसको, उसके जो गिवन कैरेक्टर्स हैं उनको रिप्लेस कर दो कुछ कैरेक्टर्स से, जो कि मैंने यहाँ पर सिक्योर नाम की एक टपल में बना रखे हैं। तो आप लोग जो है ये जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है इसको देखो, अगर खुद से ट्राई कर सकते हो तो पॉज करके ट्राई करना। ट्राई करने के बाद और नीचे सॉल्यूशन पोस्ट ज़रूर करना। अगर आप लोगों को पहले वीडियो देखना है तो आप पहले वीडियो देख लो, और मैं रिकमेंड आप लोगों को यही करूँगा कि आप लोग मुझे स्ट्रैटेजी कमेंट करके बता दो और उसके बाद आप वीडियो देख लो, तो फिर आपको पता चल जाएगा कि जो आपके दिमाग में बात थी और मैं इस प्रॉब्लम को किस तरह से अप्रोच करूँगा, आप लोग जो है देखना। ऑलराइट गाइस, तो आप में से कई लोगों के पास अपने अपने सोशल मीडिया के अकाउंट्स होंगे, चाहे वो फिर आपका Instagram का अकाउंट हो, Facebook का अकाउंट हो, या फिर कोई एक थर्ड पार्टी वेबसाइट हो जिसके लिए आपने साइन अप किया है। आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि अगर हमें अपने पासवर्ड्स को स्ट्रॉन्ग बनाना है तो क्या हम अपने एग्जिस्टिंग पासवर्ड को स्ट्रॉन्ग पासवर्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर क्या हम कोई ऐसा प्रोग्राम लिख सकते हैं जो कि हमें सजेस्ट कर दे एक ऐसा पासवर्ड जिसको हम याद भी रख सकें और उसी के साथ साथ वो एक अच्छा पासवर्ड भी हो। जैसे कि आ, मैं आप लोगों को बताता हूँ, यहाँ पर मैं सबसे पहले आप लोगों को आ, यहाँ पर एक चीज़ सर्च करता हूँ, एक बहुत ही कॉमन सी चीज़ है जो आपको इंटरनेट पर कहीं भी मिल जाएगी। तो मेकिंग मेमोरेबल पासवर्ड्स, ठीक है, ये चीज़ seven ways to make up secure passwords that are memorable. तो ये आर्टिकल मुझे मिल गया। ये कह रहे हैं कि देखो भाई, एक मेमोरेबल बेस पासवर्ड बनाओ और उसके जो सिंबल्स और नंबर्स हैं उनको कन्वर्ट कर दो। जैसे कि यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता हूँ, इन्होंने बोला है कि इस तरह से जो रॉन्ग स्पेलिंग्स हैं उनको यूज़ कर लो, या फिर बहुत तरीके हैं मेमोरेबल पासवर्ड्स बनाने के। तो यहाँ पर हम जल्दी से करते क्या हैं कि एक सबसे पहले अपना पाईचार्म खोलते हैं या फिर विजुअल स्टूडियो कोड, जो भी आपको खोलना है, जो भी आप टेक्स्ट एडिटर यूज़ करो। मैं विजुअल स्टूडियो कोड खोल लेता हूँ इस फोल्डर में। इस फोल्डर में मैं अपना ये प्रोजेक्ट बना रहा हूँ। मैं ओपन विद कोड पे क्लिक करूँगा और मेरा जो विजुअल स्टूडियो कोड है वो यहाँ पर खुल जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक main dot P I P Y करके फ़ाइल बनाऊँगा, मेन डॉट पी वाई। और इसमें क्या करूँगा मैं कि आप लोगों को सबसे पहले तो मैं यहाँ पर अपना एक Python इंटरप्रेटर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मान लो कि मैं एक पासवर्ड बनाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या करूँगा, एक फंक्शन लिखूँगा कन्वर्ट, और या फिर इसका नाम सिक्योर पासवर्ड रख देता हूँ। तो ये बेसिकली क्या करेगा कि आपका जो पासवर्ड है उसको सिक्योर कर देगा, ठीक है। मैं आप लोगों को बताता हूँ मेरे कहने का मतलब क्या है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इस तरह से मेन, और यहाँ पर सिक्योर पासवर्ड क्या करेगा, लेगा एक पासवर्ड और रिटर्न कर देगा उसका सिक्योर वर्जन, ठीक है। जैसे कि मैं आप लोगों को बताता हूँ, जैसे मान लो मेरा पासवर्ड है this is a good boy, ठीक है। मान लो ये मेरा पासवर्ड है इस तरह से, और मैंने मान लो इसको इस तरह से रखा है।
अगर मैं इस पासवर्ड को ऐसे ही रखूँ तो शायद कोई गेस कर ले, शायद कोई कर ले। या अगर मैं अपने पासवर्ड को कुछ इस तरह से ब्लैक बोर्ड करके रखूँ, ब्लैक बोर्ड वन टू थ्री, तो शायद ये पासवर्ड भी कोई गेस कर ले, किसी तरह की कोई टेक्निक लगाकर ब्रूट फोर्स कर दे। लेकिन मैं इसमें ऐसा क्या कर सकता हूँ कि कोई गेस ना कर पाए? तो इसको बनाने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, ओ को ज़ीरो से रिप्लेस कर सकता हूँ। मैं कहूँगा जहाँ जहाँ मेरे पासवर्ड में ओ आ रहा है उसको मैं ज़ीरो से रिप्लेस कर दूँगा। फिर जहाँ जहाँ मेरे पासवर्ड में एस आ रहा है, जैसे मान लो मेरा पासवर्ड अगर ब्लैक बोर्ड्स वन टू थ्री है तो मैं कहूँगा एस को मैं रिप्लेस कर दूँगा डॉलर से। और उसी के साथ साथ अगर ब्लैक एंड वाइट है मेरा पासवर्ड, जैसे मान लो मेरा पासवर्ड है ब्लैक्स एंड वाइट्स, तो इसको मैं कुछ इस तरह से सिक्योर करूँगा। मैं सबसे पहले इसको थोड़ा ऐसे लिख लेता हूँ। ये काफ़ी मेमोरेबल पासवर्ड है, लेकिन इसको अगर मैं और सिक्योर करना चाहूँ तो मैं कुछ इसको इस तरह से लिख सकता हूँ। ब्लैक्स, मैं यहाँ पर डॉलर लगा लूँगा और यहाँ पर लिखूँगा एंड, और उसके बाद लिखूँगा वाइट्स, और एस में भी मैं यहाँ पर डॉलर लगा लूँगा, ठीक है। तो इस तरह से मैं रिप्लेस कर सकता हूँ एस को डॉलर से, और यहाँ जहाँ पर ये पूरा एंड है इसको मैं रिप्लेस करता हूँ अपने एंड से। तो इस तरह से ये पासवर्ड एक इतना मेमोरेबल बन चुका है कि शायद ही इसका कोई बाल बांका कर पाए। तो ये पासवर्ड आपको याद भी रहेगा, आपको पता है ब्लैक्स एंड वाइट्स मेरा पासवर्ड है, जहाँ पर एस की जगह डॉलर है और एंड की जगह एम परसेंट है। तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, कुछ रूल्स लिखेंगे और उन रूल्स को लिखकर हम क्या करेंगे, अपने पासवर्ड को सिक्योर करेंगे। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या करूँगा, मैं लिखूँगा A is equal to input enter your password, और इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। और मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से, आप डॉक स्ट्रिंग लगा लेना वैसे अपने फंक्शन में, लेकिन मैं अभी इसको ऐसे ही रहने दे रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर करूँगा क्या, स्ट्रिंग रिप्लेसमेंट करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक कांस्टेंट बनाऊँगा, एक मैं सिक्योर के नाम से एक टपल बना रहा हूँ। मैं क्या करूँगा, इसके अंदर टपल के अंदर कुछ और टपल्स डालूंगा। मैं कहूँगा कि भाई देखो जहाँ पर भी एस है, ठीक है, उसको क्या कर दो, उसको कर दो डॉलर। मैं कहूँगा उसको रिप्लेस कर दो डॉलर से, तो एस का कर दो डॉलर, और इसके बाद एस का डॉलर कर दो। और उसी के साथ साथ मैं कहूँगा अगर उसमें एंड आ रहा है पासवर्ड में तो उसको रिप्लेस कर दो एम परसेंट से, ठीक है। और एम परसेंट इस तरह से मैं लिखूँगा। और उसी के साथ साथ अगर आपके पासवर्ड में मान लो फॉर सम रीज़न ये आ रहा है, मैं इसको स्मॉल लेटर कर देता हूँ, तो लोअर केस या अपर केस जहाँ भी एंड होगा उसको मैं इस तरह से सिक्योर कर दूंगा, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर एक और बना रहा हूँ अपना टपल। इसके अंदर मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि देखो भाई जहाँ पर भी ए आ रहा है, जहाँ पर भी ए आ रहा है किसी भी केस में, उसको हम एट द रेट से रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो ये मेरा सिक्योर पासवर्ड का एक ये हो गया, क्या कहते हैं, एक टपल हो गया जो कि स्टोर कर रहा है कि किस तरह से हम लोग पासवर्ड को सिक्योर करेंगे, ठीक है। और मैं इसको हटा ही देता हूँ यार, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा लिखा हुआ यहाँ पर बीच में, तो इसको नीचे ले आता हूँ यहाँ पर, ठीक है।
तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, यहाँ इसको हटा देता हूँ यार, क्या करना है इसका, सिक्योर पासवर्ड, और यहाँ पर इसको मैं ज़रा सा ऐसे लगा लेता हूँ। अब ये जो आपकी टपल है ये कितनी भी लंबी हो सकती है, इसका कोई वो नहीं है कि भाई टपल है तो सिर्फ इसमें तीन ही रहेंगे। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, जैसे कि अगर मान लो ओ है उसको आप स्टार से रिप्लेस कर सकते हो, कोई कोई लोग करते हैं। जैसे मैं यहाँ पर ओ को ज़ीरो से कर रहा हूँ, लेकिन अगर कोई ओ को स्टार से कर पा रहा है तो कम से कम वो इस पासवर्ड से तो ज़्यादा ही मेमोरेबल होगा ना। अगर आपने ये पासवर्ड बना लिया तो ये कौन याद रखता है यार। लेकिन अगर आप लोग इस फंक्शन का इस्तेमाल करके अपना पासवर्ड बनाओगे तो यहाँ पर आप लोग को एक बहुत सिक्योर पासवर्ड मिलेगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिखा secure is equal to S, और उसके बाद एस को रिप्लेस कर दो डॉलर से, एंड को रिप्लेस कर दो एम परसेंट से, फिर उसके बाद ए को रिप्लेस कर दो एट द रेट से, ज़ीरो को रिप्लेस कर दो स्टार से। ऐसे ही बहुत सारे रिप्लेसमेंट आप लोग कर सकते हो, जैसे कि आप लोग रैंडम कैपिटलाइजेशंस कर सकते हो, लेकिन यह है कि रैंडम कैपिटलाइजेशंस याद नहीं रहेंगे तो वहाँ पर थोड़ा सा चैलेंज हो जाता है याद रखना उसको। तो मैं भी क्या करूँगा, सिर्फ इतने के साथ आगे बढ़ूँगा। अब आई को आप रिप्लेस कर सकते हैं वन से, तो एक वो भी हो जाएगा, तो आई को वन से रिप्लेस कर सकते हैं, आई को आप लोग वन से रिप्लेस कर सकते हैं इस तरह से, और इतना ही मैं अभी रखता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, पूछूंगा यूज़र से कि भाई अपना पासवर्ड बताओ, वो कहेगा ठीक है जी मेरा पासवर्ड ये है, ठीक है। तो मैं इसको लिख देता हूँ password is equal to password is equal to something हो जाएगा, और उसके बाद पासवर्ड में मान लो उसने लिख दिया my name, तो उसका जो ए है वो एट द रेट से रिप्लेस हो जाएगा, और उसी के साथ साथ एम में एम वाई आता है, फिर एन ए एम आता है, एम का कुछ बनाया नहीं मैंने, ई, तो यहाँ पर बिल्कुल इस तरह से उसका रिप्लेस हो जाएगा। अब मैंने यहाँ पर ज़ीरो को स्टार कर दिया, मुझे ओ को स्टार करना था एक्चुअली, मैं ओ को स्टार से करना चाहता था, या फिर ओ को ज़ीरो से कर दो, ओ को ज़ीरो से करना थोड़ा सही रहेगा। तो ये रिप्लेसमेंट्स आप कैसे भी कर सकते हो। तो हम यहाँ पर करेंगे क्या, name equals to equals to main करेंगे और password is equal to input enter your password करेंगे। और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर लिखेंगे कि password is equal to secure password password, ठीक है। और यहाँ पर मैं फिर प्रिंट कर दूंगा इस चीज़ को, मैं कहूँगा कि एक मैं एफ स्ट्रिंग लगाऊंगा सबसे पहले, मैं कहूँगा योर सिक्योर पासवर्ड इज़ और उसके बाद पासवर्ड, ठीक है। तो आपका जो सिक्योर पासवर्ड है वो फाइनली प्रिंट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सिंपली मैंने किसी मॉड्यूल का इस्तेमाल नहीं किया है, मैं यहाँ पर सिंपली इसको ऐसे लिखूँगा सिक्योर इज इक्वल टू ये, और यहाँ पर मैं करूँगा क्या, मैं लिखूँगा फॉर एंट्री इन सिक्योर, ठीक है। मैं कहूँगा सिक्योर की सारी एंट्रीज़ को मैं इटरेट करना चाहता हूँ, और हर एक एंट्री के लिए मैं कहूँगा कि भाई देखो पासवर्ड को कर दो पासवर्ड डॉट रिप्लेस और आप पासवर्ड में जहाँ जहाँ पर एंट्री ज़ीरो है, या फिर एक काम करूँगा मैं इसको ए बी कर देता हूँ, ए कॉमा बी इन सिक्योर, तो ए में मेरा एस आएगा, बी में डॉलर आएगा, तो मैं कहूँगा रिप्लेस कर दो और उसके बाद मैं लिख दूँगा ए को बी से, ए को बी से रिप्लेस कर दो। और फाइनली जब ये फॉर लूप ख़त्म हो जाए रिटर्न कर दो सिक्योर पासवर्ड। तो अब अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूँ तो आप लोग देखो मैंने इस प्रोग्राम को रन किया, एंटर योर पासवर्ड, मान लो मैं लिख रहा हूँ शुभम इज़ आउट, तो ये कह रहा है योर पासवर्ड इज़, ये क्या हुआ, ये कह रहा है सिक्योर पासवर्ड, ओके तो मैंने यहाँ पर पासवर्ड को रिटर्न करना था, मैंने कर दिया गड़बड़ यहाँ पर, मुझे ये जो पासवर्ड है इसको रिटर्न करना था, तो मैं फिर से इसको रन करूँगा और ये जो मेरा यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको एंटर योर पासवर्ड पूछ रहा है, मैं लिखूँगा शुभम इज़ आउट, ठीक है। तो ये कह रहा है आपका ये पासवर्ड है शुभम इज़ आउट. तो ये देखो, ये अगर कोई ब्रूट फोर्स करना चाहेगा पासवर्ड तो ये काम इतना आसान बिल्कुल भी नहीं रहने वाला है। इस बात को समझने के लिए आप लोग, कोई बंदा अगर आपकी, आपके पासवर्ड को ब्रूट फोर्स करता है, उस प्रोसीजर को समझिए, उस प्रक्रिया को समझिए। देखो क्या होता है कि जब कोई इंसान आपका पासवर्ड ब्रूट फोर्स करता है तो वो कहता है कि भाई देखो ऐसा है, स्टार्ट कर दो जनरेट करना कैरेक्टर्स। मैं कंट्रोल एन दबा के नई फाइल बनाता हूँ और बताता हूँ आपको। एक से लेके नौ तक, इनफैक्ट ज़ीरो से लेके नौ तक, और उसके बाद जनरली जो लोग यूज़ करते हैं ए से लेके कैपिटल जेड तक, इनफैक्ट स्मॉल और कैपिटल दोनों ले लेते हैं ये कैरेक्टर्स, और उसी के साथ साथ कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स यहाँ पर जो मैं लिख देता हूँ जो कि आपके वन टू थ्री फोर के ऊपर होते हैं। इनको यूज़ करके अगर वो ब्रूट फोर्स मार रहा है तो वो क्या करेगा, वो कहेगा भाई देखो ऐसा ही जितने भी कैरेक्टर्स हैं इन सारे कैरेक्टर्स से बनाना स्टार्ट कर दो एक एक कैरेक्टर के। तो एक एक कैरेक्टर के पासवर्ड कितने बन जाएंगे इससे, एक तो ज़ीरो बन जाएगा एक कैरेक्टर का पासवर्ड, वन बन जाएगा, टू बन जाएगा, थ्री बन जाएगा, फिर एट द एंड ऐसा एक पासवर्ड बन जाएगा। ये भी किसी का पासवर्ड हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह का पासवर्ड तो अगर किसी ने गलती से भी बना लिया तो वो एकदम उसका हैक हो जाएगा अकाउंट। लेकिन उसके बाद अगर ये सारे पासवर्ड्स वर्क नहीं करते हैं ब्रूट फोर्स में, तब क्या करता है बंदा, आपकी जो दूसरे दो दो कैरेक्टर की पासवर्ड्स हैं उनको बनाना स्टार्ट करता है। तो वो कहेगा पहले ज़ीरो ज़ीरो बना लो, फिर ज़ीरो वन बना लो, फिर ज़ीरो टू बना लो। अब ज़ीरो वाले सारे ख़त्म हो गए तो वो वन से स्टार्ट करेगा। वो कहेगा कि चलो ठीक है ज़ीरो वाले सारे ख़त्म हो गए, अब मैं वन से स्टार्ट करता हूँ, one zero one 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 two, और ऐसे होते होते वो क्या करेगा, सारे जितने भी पॉसिबल हैं दो दो कैरेक्टर के पासवर्ड्स वो बना लेगा, ठीक है। अब मान लो इन टोटल ये हो जाते हैं छब्बीस प्लस छब्बीस, मैं गिन नहीं रहा हूँ, मान लेते हैं एक रैंडम नंबर ले लेता हूँ, मान लो नाइन्टी कैरेक्टर्स हो जाते हैं सारे के सारे मिला के, ठीक है। मान लो कोई नाइन्टी कैरेक्टर का पासवर्ड बना रहा है, ठीक है। तो 90 कैरेक्टर का अगर कोई बंदा पासवर्ड बना रहा है तो कितनी पॉसिबिलिटीज़ है। चलो 90 कैरेक्टर को भूल जाओ, 10 कैरेक्टर का ही कोई पासवर्ड बना रहा है इन सारे सारे के सारे कैरेक्टर्स को यूज़ करके, तो क्या पॉसिबिलिटी है ये मैं आपको बताता हूँ। तो हर, और मान लो 90 पॉसिबल कैरेक्टर्स हैं हमारे, ठीक है, और 10 कैरेक्टर्स का वो पासवर्ड बना रहा है। तो अगर आप लोग थोड़ा बहुत परमुटेशन कॉम्बिनेशन जानते हैं तो आप यहाँ पर देखो, इसको 90 में से पहला कैरेक्टर उसको फिल करने की 90 में से एक चूज़ करना है उसको, तो उसके नब्बे तरीके हैं, ठीक है। फिर उसके बाद उसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है नाइन्टी से, क्योंकि वापस से वो नाइन्टी में से चूज़ कर सकता है एक दूसरा कैरेक्टर। और जितने भी मान लो पाँच कैरेक्टर का है, दस कैरेक्टर का, ninety ninety to the power ten लगा लो, कितना बड़ा नंबर हो गया, ninety to the power ten, ठीक है। अगर हंड्रेड कैरेक्टर्स है तो hundred to the power ten कितना हो जाएगा, आप ज़रा सोचो। Hundred to the power ten यानी कि हंड्रेड को दस बार, ठीक है, यानी hundred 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 hundred, ज़रा सोचो कितने ज़ीरोस हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप समझ रहे हो मेरी बात कि कितना डिफ़िकल्ट है ये ब्रूट फोर्स। तो अब यहाँ पर क्या होता है, लोग क्या करते हैं, पासवर्ड्स को क्रैक करने के लिए इस्तेमाल करते हैं कुछ डिक्शनरी मेथड। वो क्या करते हैं कि आपकी डिक्शनरी के जो पासवर्ड्स हैं उनको लेकर आते हैं और उनसे ट्राई मारते हैं। फिर डिक्शनरी के आगे वन टू थ्री लगा देते हैं, जैसे कि fox one two three, zebra one two three, Python one two three, JavaScript one two three. अब उसी में सोशल इंजीनियरिंग भी मिलाते हैं कि भाई अगर किसी का फेवरेट एक्टर जो है वो टॉम क्रूज़ है तो टॉम क्रूज़ वन टू थ्री, इस तरह के पासवर्ड्स लगाते हैं। हम कोई बचपन से निंजा हथौड़ी देखता है तो डिंग डिंग वन टू थ्री, ऐसे ट्राई मारते हैं। और इस तरह के भी एल्गोरिदम्स लिखते हैं कि भाई कौन से पासवर्ड के होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है और उसके हिसाब से वो क्रैक करने की कोशिश करते हैं। तो अगर आपका पासवर्ड कुछ इस तरह से है, पासवर्ड वन टू फोर और ये सब, तो आपका अकाउंट में हो सकता है कोई ब्रूट फोर्स ऑलरेडी बैठ के मार रहा हो, ठीक है। तो अगर आप किसी सिक्योर वेबसाइट पर हैं और वो आप लोगों को आप लोगों को प्रोटेक्शन दे रही है तो तो ठीक है, लेकिन अगर वो सिक्योर वेबसाइट अलाउ कर रही है ब्रूट फोर्सिंग को, यानी कि एक ही आईपी से कोई हिट करे जा रहा है, बार बार ट्राई मारे जा रहा है पासवर्ड, तब वहाँ पर आपको दिक्कत हो सकती है, आपका जो अकाउंट हैक हो सकता है। और अगर आप लोग जो है मोस्ट ऑफ द पीपल क्या करते हैं कि उनके अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर, अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या जो भी वो अकाउंट बना रहे हैं, जो भी यूज़ कर रहे हैं, उनमें सेम पासवर्ड होता है और एक अकाउंट में अगर पासवर्ड लीक हुआ तो उनके सारे अकाउंट कॉम्प्रोमाइज़ हो जाते हैं। मैं आपको एक बात बताता हूँ यहाँ पर, जैसे मान लो आप कोई भी वेबसाइट पर साइन अप करते हो, मान लो कोई रैंडम सी वेबसाइट है, उस पर आपने साइन अप किया, वो आपसे पासवर्ड पूछ रहा है, तो आपको लगेगा यार ये पासवर्ड तो कोई देखेगा ही नहीं, चाहे वो कितने ही बड़े हों आपको लगेगा नहीं देखेगा पासवर्ड, यार कितने ही छोटे हों, आप सोचोगे यार कि पासवर्ड ही तो मांग रहा है, रख देता हूँ सेम पासवर्ड। अब वो आपकी ईमेल को या फिर आपका जो फ़ोन नंबर है उसको ट्राई कर सकता है, कहाँ पर आपका ट्राई कर सकता है वो Facebook पर और जो आपके अकाउंट्स हैं उन पर, तो वहाँ पर आप लोगों को जो है दिक्कत साबित हो सकती है, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोगों को अपना ध्यान खुद रखना है, पासवर्ड्स ऐसे चुनने अलग अलग रहें सब जगह, उसकी भी एक टेक्निक आप बना सकते हो और इस तरह के प्रोग्राम्स का इस्तेमाल कर सकते हो। एनीवेज ये था एक प्रैक्टिस प्रोग्राम। आप लोगों को पासवर्ड जनरेट करने के तो बहुत सारे मॉडर्न टूल्स मिल ही जाएंगे, लेकिन अगर आपको अपना बनाना है कोई किंटर में जी आई, तो फिर आप लोग मेरा किंटर का कोर्स देख सकते हो। मैंने किंटर का कोर्स बना रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो कहाँ गया मेरा किंटर का कोर्स, ओके, तो मेरे चैनल में अगर आप लोग जाएं तो आप लोगों को मिल जाएगा वो किंटर का कोर्स। प्लेलिस्ट के अंदर जाना और प्लेलिस्ट के अंदर जाने के बाद आप लोगों को वो कोर्स मिल जाएगा। कहाँ पर, यहीं कहीं है, देखो ये है Python जी यू आई ट्यूटोरियल्स। तो आप यहाँ पर इसको जो है एक्सेस कर सकते हो, शुरू से लेके आखिर तक आप लोगों को ये मिल जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गई होगी ये चीज़ और आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा किस तरह से प्रोग्राम मैंने स्ट्रक्चर किया। एक सिक्योर पासवर्ड मैंने बनाया और एक टपल बनाया और मैंने कहा कि भाई देखो ऐसा है कि इसको इटरेट करके आपको ये कैरेक्टर्स इस तरह रिप्लेस करने हैं। अब यहाँ पर मैं एक चीज़ करना चाहता हूँ, यहाँ पर एक बैकस्लैश एन लगाना चाहता हूँ और मान लो मैं इस प्रोग्राम को वापस से रन करता हूँ Python main dot py और मैं यहाँ पर लिख दूँगा माय नेम इज़ शुभ, तो आपका जो पासवर्ड है वो ये हो गया माय नेम इज़ शुभ, इस तरह से। तो इसको तोड़ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा कंपेयर टू आपका जो नॉर्मल है। अब मैं एक चीज़ और कर सकता हूँ, इस सिक्योर मेरी जितनी बड़ी होती जाएगी उतना मुश्किल होता जाएगा हैकर के लिए। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ एक चीज़ और। तो अगर मैं यहाँ पर इसको कुछ इस तरह से कर दूँ और कॉमा लगाकर एक और ऐड करूँ इसमें, जैसे कि मैं आपको और एग्जाम्पल्स देता हूँ। जो स्मॉल आई है, स्मॉल आई है उसका क्या करो, रिप्लेस कर दो एक पाइप कैरेक्टर से जो कि आपके बैक स्पेस के लेफ्ट में होता है। इसको रन करो अभी और मान लो मेरा पासवर्ड है इंडिया, तो आपका पासवर्ड हो जाएगा I N D one at the rate, ठीक है। तो मैंने आई को, अच्छा मैंने आई को इससे रिप्लेस किया, मान लो मैं कैपिटल आई को रिप्लेस कर रहा हूँ इससे, तो अगर मैं कुछ इस तरह से करूँ, मैं लिख दूँ इंडिया, तो यहाँ पर देखो pipe N D one A हो जाएगा, जो कि कोई शायद ही गेस कर पाएगा। तो आपका जो पासवर्ड है वो मेमोरेबल बन जाएगा इस तरह से। I hope कि ये आप लोगों को समझ में आई होगी और आपको प्रैक्टिस अच्छी मिल गई होगी Python की। काफ़ी लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि Python के प्रोग्राम्स लेकर आओ, Python के प्रैक्टिस प्रोग्राम लेकर आओ, इसीलिए मैंने आप लोगों को ये एक प्रोग्राम दिया। आशा करता हूँ पसंद आया होगा आप लोगों को। अगर आप लोग इस तरह के और प्रैक्टिस प्रोग्राम्स देखना चाहते हैं तो मेरी ये Python प्रैक्टिस की playlist है, इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना। इसमें सारे वीडियोस मैंने डाल रखे हैं स्टार्टिंग से। मैंने आप लोगों को अलग-अलग बहुत ही अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स भी बनाए हुए हैं इसमें। आप लोग देखो यहाँ पर मैंने पासवर्ड जनरेटर एक बनाया है, वो थोड़ा सा अलग है इस वाले पासवर्ड जनरेटर से, बट इस वीडियो को भी आप लोग ज़रूर देखना। ये रैंडम स्ट्रिंग से पासवर्ड जनरेट करके आपको देता है। फिर मैंने आप लोगों को एक नोटिफिकेशन रिमाइंडर ऐप बना के दिखाई है, फिर ऑटोमेटिक फोल्डर क्लीनर बना कर दिखाया है, सर्वर भी बना कर दिखाया है, काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ पर। तो मैं चाहूँगा कि अगर आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है तो आप यहाँ पर इसको एक्सेस कर सकते हो। उसी के साथ साथ अगर आप लोगों को देखना है पूरा कंप्लीट Python कोर्स, तो मेरे पास कंप्लीट Python कोर्स भी है, आप लोग यहाँ पर जा सकते हो। मेरा ये Python tutorial for absolute beginners की playlist पर इसको आप लोग देख सकते हो। ये मैंने स्टार्टिंग से पूरा आपको कोर्स दे रखा है Python का, आप लोग आराम से यहाँ पर देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आप लोगों को। बहुत प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स है इसमें भी, तो अगर आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है तो प्रैक्टिस का बहुत मसाला है। मैंने प्रोजेक्ट भी बना बना कर डाले हुए हैं बहुत ही धमाकेदार, तो उनको भी आप लोग ज़रूर देखना। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.